हेलो दोस्तों, नमस्कार। SMKC चैनल में मैं आप सभी लोगों का दिल से बहुत बहुत स्वागत करता हूं। सो दोस्तों, इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले जरूर कहना चाहूँगा, आज के दिन भी बहुत सारे वीडियोस यहाँ पे अपलोड हो चुके हैं। सारे वीडियो के लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेंगे, जरूर उनको स्टडी करना। उसी के साथ साथ FREE STOCK MARKET CLASSES इस चैनल के ऊपर भी जो वीडियो आया है, STOCK MARKET में करोड़पति कैसे बने, क्या है इन्वेस्टर बनने के लिए क्या-क्या चीज़ें यहाँ पे लगती है, कौन सी हैबिट अपनानी चाहिए, क्या टेक्निक होती है, वो सारी चीज़ें आप लोगों को यहाँ पे इस वीडियो में मिलेगी। लिंक ऊपर आई बटन पे नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, ज़रूर इस वीडियो को कवर कर लेना। सो दोस्तों, अभी हम लोग आ चुके हैं बिल्कुल हमारे नॉर्मल स्क्रीन के ऊपर एंड यहाँ पे कमेंट सेक्शन में एक पॉइंट से रिलेटेड बहुत ज़्यादा लोगों ने रिक्वेस्ट की थी, सर इसके ऊपर एक वीडियो बना दीजिए। RBI ने जो मार्केट के बारे में वापस यहाँ पे जो अपनी रिपोर्ट सामने यहाँ पे रखी है, एक एनुअल रिपोर्ट भी यहाँ पे आ जाती है। सो RBI ने जो मार्केट के बारे में यहाँ पे बोला है कि बाजार में बबल है करके, राइट। सो इसी से रिलेटेड एक वीडियो बना दीजिए। तो हम लोग को यहाँ पे जानना है कि RBI ने ऐसा क्यों बोला है, उसके पीछे का उनका लॉजिक क्या है, क्या हिंट RBI ने यहाँ पे दिए, क्यों RBI ने बाजार को यहाँ पे चेतावनी दी है, राइट। सो इसी से रिलेटेड सारी बातें यहाँ पे ए टू जेड यहाँ पे जाननी है। सबसे पहले बाजार आप देख सकते हो 15,435 एंड अगर बाजार के मैं टॉप की बात करूँ 15,470 रफली आप पकड़ सकते हो, ये बाजार का हाई है। सो वहाँ से ही हम लोग कह सकते हैं सिर्फ 35 पॉइंट का डिफरेंस है, राइट। तो फिर बाजार एक नया हाई भी यहाँ पे अचीव कर सकता है। मतलब इतने टॉप पे हम लोग यहाँ पे बैठे हुए, आप लोग यहाँ पे देख सकते हो बिल्कुल, मतलब आपको 5 साल का चार्ट पैटर्न देख लेना, एकदम आप लोगों को इजीली समझ में आएगा कि इतने बड़े पेंडेमिक के बाद बाजार में हम लोग को मतलब एज सच कोई फर्क पड़ते हुए देखने को नहीं मिला। गिरावट ज़रूर थी बट रिकवरी इतनी सॉलिड है कि बिल्कुल हम लोग यहाँ पे टॉप पे बैठे हुए हैं। एंड इसी के चलते RBI ने कुछ पॉइंट्स यहाँ पे बाजार के सामने रखे हुए हैं, राइट। फॉलो करना है नहीं करना है वो आपके ऊपर होता है, राइट। सो यहाँ पे आप देखोगे ये क्या मैंने ओपन किया है, तो ये पीई रेशो मैंने ओपन किया। आप लोगों को पता है बाजार का भी पीई रेशो रहता है, तो फिलहाल का पीई रेशो क्या चल रहा है, 28 मई की मैं बात दिखा रहा हूँ आप लोगों को, उसके पहले भी आप देख सकते हो फिलहाल 28.98 ये पीई रेशो हम लोग को बेच यहाँ पे देखने को फिलहाल मिल रहा है। मतलब टॉप लेवल पे ही हम लोग कह सकते हैं, 30 के नज़दीक आते ही आप लोगों को पता है, ये थियोरेटिकल बात है, 30 के नज़दीक, बीच में तो 40 भी आप लोगों को पता है बहुत ही हायर लेवल पे भी जाते हुए देखने को मिला था। सो फिलहाल तो 30 के ही आसपास देखने को यहाँ पे मिल रहा है। सो, अभी हम लोग आ चुके हैं मेन आर्टिकल के ऊपर, जो कि यहाँ पे हम लोग को देखने को मिलेगा कि the Reserve Bank of India RBI has hint, उन्होंने हिंट दिया है that Indian equity market are in a bubble. मैं अगेन कहना चाहूँगा, ये मैं खुद नहीं बता रहा हूँ, ये RBI कह रहा है। एंड RBI ऐसी फर्स्ट टाइम कोई बात नहीं, इससे पहले भी RBI ने यहाँ पे ऐसी वार्निंग यहाँ पे दी थी एंड तभी भी मैंने वीडियो बनाया था कि RBI ने इससे पहले भी वार्निंग दिया था कि बाजार में बहुत ज़्यादा बबल है, भाग रहा है करके, बट उसके बावजूद भी आप देख सकते हो बाजार टॉप लेवल पे ही देखने को यहाँ पे मिल रहा है। तभी शक्तिकांत दास जी ने भी अपना ओपिनियन रखा था कि बाजार ने RBI के जो स्टेटमेंट्स है उनको भी थोड़ा सीरियसली यहाँ पे लेना चाहिए, जो कि फिलहाल भी अभी तक हम लोग को प्रूफ साबित होते हुए देखने को नहीं मिले। मतलब जो RBI ने भी बोला है उसके बावजूद भी मार्केट हम लोग को भागते हुए यहाँ पे देखने को मिल रहा है। सो RBI ने वापस हिंट दे दिया है यहाँ पे कि उनके हिसाब से, उनको, उनके स्टडी के हिसाब से कि इंडियन इक्विटी मार्केट बबल में है। एंड इसके पीछे का रीज़न क्या है, तो उन्होंने बताया कि वैल्यूएशन है वो बहुत ही हायर लेवल पे देखने को मिल रहा है।
एंड उसी के साथ साथ ये जो चीज़ जो हम लोग कहते हैं ना कि वैल्यूएशन आप जब भी बोलते हो तो उसको कंपेयर करना पड़ता है, तो किससे कंपेयर यहाँ पे कर रहे हैं? ग्राउंड रियलिटीज़। जो फिलहाल जो ग्राउंड रियलिटीज़ में जो चीज़ें यहाँ पे चल रही है उसके हिसाब से अगर आप लोग कंपैरिजन करोगे बाजार को तो वो वैल्यूएशन के हिसाब से बहुत ज़्यादा महंगा है। एंड यहाँ पे ये बबल कभी भी बर्स्ट हो सकता है, ये एक हिंट RBI ने यहाँ पे बाजार के सामने, सबके सामने यहाँ पे रख दी है। सो, आप सभी लोगों को यहाँ पे पता है जो एनुअल रिपोर्ट रहता है अभी 2021 का हम लोग को यहाँ पे देखने को मिला, तो उसमें ये RBI ने अपना पॉइंट यहाँ पे रखा हुआ है, सेंट्रल बैंक ने अपना पॉइंट यहाँ पे रखा हुआ है कि जो ये जीडीपी हम लोग को देखने को मिल रहा है, राइट, एंड ये जो फिलहाल बाजार में जो चीज़ें हम लोग को चलते हुए देखने को मिल रही है एक दूसरे के खिलाफ हम लोग को देखने को मिल रहा है, राइट, कोई तालमेल हम लोग को देखने को नहीं मिल रहा है। एंड जो इसका डिफरेंस है वो भी दिन ब दिन बढ़ते ही चला जा रहा है। अगर आप लोग देखोगे जीडीपी से रिलेटेड भी जो बातें, एस्टिमेशंस भी हम लोग को यहाँ पे देखने को मिलते हैं वो यूजुअली डाउनफॉल वाले ही देखने को मिलते हैं। डाउनफॉल मतलब नेगेटिव नहीं है बट नीचे ही देखने को यूजुअली यहाँ पे मिलते हैं। एंड बाजार अगर आप लोग देखोगे तो लगातार ऊपर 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 ही यहाँ पे जा रहा है। सो एक कॉन्ट्रैक्शन हम लोगों को यहाँ पे देखने को भी यहाँ पे मिल रहा है। एंड इसी के चलते ये बबल का रिस्क यहाँ पे बाजार में क्रिएट हो चुका है, ये भी RBI ने अपने स्टडीज़ में यहाँ पे बोल दिया है। अगर हम लोग फिलहाल की बात करें बाजार की, जैसे कि आप लोगों को पता है कि ऑलरेडी sensex 50,000 को भी क्रॉस यहाँ पे कर चुका है। एंड उसी के साथ साथ nifty की बात करें तो 15,000 को क्रॉस कर चुका है। अगर हम लोग बाजार गिरा था, आप लोगों को पता है nation wide lockdown twenty third March, पूरा मतलब हर एक कंपनी अगर आप लोग देखोगे उसके ही आसपास आप लोगों को उसका 52 वीक लो मिलेगा, इतना नीचे थे कंपनीज। सो वहाँ से लेके अभी तक की अगर हम लोग बात करें तो 100% तक, मतलब डबल यहाँ पे बाजार हो चुका है। नियर बाय अगर मैं nifty की बात करूँ 7600 के आसपास था, 7600 को अगर आप लोग डबल करोगे, 7500 को डबल करोगे तो 15000 के आसपास हम लोग को चीज़ें देखने को मिल रही है, इनफैक्ट उससे भी ज़्यादा। सो 100% से भी ज़्यादा रिटर्न्स मिल चुके हैं। एंड अगर हम लोग फाइनेंशियल ईयर 2021 की बात करें तो 68% तक हम लोग को यहाँ पे इंडेक्स में जंप देखने को यहाँ पे मिली है। एंड यही RBI यहाँ पे बता रहा है कि जहाँ पे इकोनॉमी हम लोग को बहुत ही खराब स्थिति में जाते हुए देखने को यहाँ पे मिल रही है, उसके बावजूद Stock Market में हम लोग को भयंकर तेज़ी देखने को मिल रही है। तेज़ी नहीं, भयंकर तेज़ी। आप लोगों ने यहाँ पे देखा होगा जिस तरीके से बाजार यहाँ पे दौड़ रहा है, बहुत ही तेज़ यहाँ पे देखने को मिल रहा है। उसी के साथ साथ यहाँ पे RBI ने कुछ और भी पॉइंट्स बताए, जैसे कि रेशोज को पकड़ के, जैसे कि एक्चुअल प्राइस इक्विटी रेशो की अगर हम लोग यहाँ पे बात करें तो वो भी यहाँ पे बताया जा रहा है कि जो फिलहाल का जो ट्रेंड हम लोग को देखने को यहाँ पे मिल रहा है, जो बाजार का जो ये, मतलब ये जो रेशो है ये भी बता रहा है कि ये ओवर वैल्यूड है बाजार, राइट। मैं अगेन कह रहा हूँ, ये पॉइंट मैंने बोल रहा हूँ, आप चाहो तो उनका एनुअल रिपोर्ट यहाँ पे इसका पीडीएफ भी शायद से आपको मिल जाएगा। RBI के ऑफिशियल वेबसाइट पे भी अगर आप जाओगे तो आपको ये सारा डेटा मिलेगा। तो वहाँ पे उन्होंने मेंशन किया कि एक्चुअल प्राइस इक्विटी रेशो भी ये बात हिंट बता रही है कि ये ओवर वैल्यूड है बाजार की वैल्यूएशन की अगर हम लोग बात करें। एंड उसी के साथ साथ डिविडेंड यील्ड भी यही सिग्नल दे रहा है कि जो बाजार का जो वैल्यू है वो क्या है, ओवर प्राइज्ड है, राइट। एंड अगर हम लोग sensex की बात करें पीई रेशो तो 32 है, एंड nifty की भी अगर हम लोग बात करें तो हम लोग को 28 29 के आसपास यहाँ पे देखने को मिल रहा है। तो इन सारे चीज़ों को अगर हम लोग जोड़कर देख ले तो फिलहाल बाजार का वैल्यूएशन महंगा है, ये RBI यहाँ पे बताने की बात यहाँ पे कर रही है। उसी के साथ साथ RBI ने अपना भी एक पॉइंट ऑफ व्यू यहाँ पे बताया कि बाजार में तेजी है क्यों, राइट। तो RBI के हिसाब से यहाँ पे बताया जा रहा है कि आप लोगों को पता है कि इकोनॉमिक रिकवरी के लिए यहाँ पे RBI ने भी मेनली लिक्विडिटी बाजार में यहाँ पे सपोर्ट के लिए यहाँ पे इन्फ्यूज़ की गई थी, तो वो लिक्विडिटी बाजार में देखने को मिल रही है। एंड उसी के साथ साथ जो फॉरेन इन्वेस्टर्स भी यहाँ पे आए थे वो भी बहुत सारा पैसा यहाँ पे लेके आए थे, तो उनके इन्फ्यूजन के कारण हम लोग को ये बाजार में तेज़ी यहाँ पे देखने को मिल रही है। बट RBI यही बताने की कोशिश करे कि इकोनॉमिक प्रोस्पेक्ट से अगर आप लोग इन चीज़ों को यहाँ पे देखें, जिस चीज़ मतलब अभी आप लोगों ने जॉब लॉस का भी डेटा देखा होगा, अभी अभी जॉब लॉस का डेटा आया है, तो उसको भी आप लोग चेक कर लेना कि वो बहुत ही मतलब कई सालों का जो डेटा अगर आप लोग निकाल के देखोगे उसमें सबसे ज़्यादा हाईएस्ट अभी का डेटा यहाँ पे आया है। So ground reality economic prospect से अगर हम लोग यहाँ पे बात करें, सो जो मूवमेंट है Stock Market में जो देखने को हम लोग को यहाँ पे मिल रहा है वो रिलेटिवली हम लोग को मतलब प्रॉपरली यहाँ पे जस्टिफाई करते हुए देखने को नहीं मिल रहा है। सो बार बार RBI के टोन एक ही बात यहाँ पे बता रही है कि बाजार यहाँ से करेक्ट होना चाहिए, बाजार यहाँ से नीचे गिरना चाहिए, बाजार में बबल है, ये RBI बार बार यहाँ पे बताने की कोशिश यहाँ पे कर रही है। सो दोस्तों इसी सारी चीज़ में यहाँ पे RBI ने एक बहुत बड़ी हिंट भी दी है, यहाँ पे शब्दों का भी इस्तेमाल किया जा चुका है कि आपको पता है कि लिक्विडिटी सपोर्ट यहाँ पे ऐसी बात नहीं है कि ये इनडिफाइनेट टाइम रहेगा, मतलब लाइफ टाइम चलते रहेगा, RBI पैसा डालती रहेगी डालते, ऐसी चीज़ें तो बिल्कुल भी चलने वाले हैं नहीं। एंड इसीलिए आप देख सकते हो देयरफॉर ये हिंट यहाँ पे मिल चुकी है कि शायद से कि जैसे ही हम लोग को ये जो पेंडेमिक यहाँ पे देखने को मिल रहा है, ऑब्वियसली एक कोविड का लाइफ टाइम नहीं रहने वाला है, राइट, कभी ना कभी हम लोग को ये कम होते हुए देखने को मिलने वाला है। वैक्सीनेशन भी जोरों शोरों से शुरू हो जाएगा, सेकेंड वेव ही सबसे ज़्यादा डेंजरस होती है, वो भी अभी नीचे जाते हुए देखने को मिल रही है। सो ये जैसे ही चीज़ें हम लोग को फ्लैट होती हुई देखने को मिलेगी तो रियल इकोनॉमी भी हम लोग को डेटा यहाँ पे रियल पाथ भी सामने यहाँ पे आते हुए देखने को मिलेगा। तो ऐसी माहौल की अगर हम लोग बात करें तो यहाँ पे जो लिक्विडिटी सपोर्ट है वो भी शायद से RBI यहाँ पे धीमे धीमे कम भी यहाँ पे कर सकती है। ये डायरेक्टली उन्होंने बोला नहीं है, ये हिंट हम लोग उनके जो एनुअल रिपोर्ट है उससे आप चाहो तो यहाँ पे ले सकते हो, जो कि यहाँ पे दिखाया जा चुका है। एंड उसी के साथ साथ यहाँ पे RBI ने अपना आखिरी भी इसमें एक पॉइंट यहाँ पे बताया कि यहाँ पे जो फिलहाल हम लोगों को तेज़ी भी यहाँ पे देखने को मिल रही है। आप लोगों को पता है कि जो लोअर इंटरेस्ट रेट, लगातार इंटरेस्ट रेट्स हम लोग को डिक्रीज होते हुए देखने को मिल रहे हैं। एंड इसके चलते भी मतलब ये जो चीज़ें 2016 से लेके 20 तक भी हम लोग को यही चीज़ें देखने को मिल रही है, लगातार इंटरेस्ट रेट लो होते हुए यहाँ पे देखने को मिल रहा है। एंड इसी के चलते अगर हम लोग यहाँ पे बात करें जो अर्निंग के भी एक्सपेक्टेशंस है, राइट, वो भी हम लोग को फॉरवर्ड तरीके से यहाँ पे देखे जा रहे हैं, राइट, आगे क्या यहाँ पे हो सकता है, फ्यूचर में यहाँ पे क्या हो सकता है, क्योंकि ये कोविड के वजह से भी बहुत सारी चीज़ें यहाँ पे चेंज हो चुकी है। सो उस चीज़ को भी बहुत चीज़ों को भी बाज़ार अभी से वैल्यू करना भी यहाँ पे स्टार्ट कर रहा है एंड इसके चलते भी हम लोग को यहाँ पे बाज़ार में भी तेज़ी यहाँ पे देखने को मिल रही है। ये भी चीज़ यहाँ पे RBI ने अपने रिपोर्ट में यहाँ पे बताई हुई है। बट सारी चीज़ों को अगर आप लोग जोड़ कर देख लो तो RBI इतना ही यहाँ पे कहने की कोशिश कर रहा है कि फिलहाल जो बाज़ार उनको जो 15,000 प्लस या फिर जो नया रिकॉर्ड यहाँ पे बनाते जा रहे हैं, क्या पता, अ, मंडे के दिन भी हम लोग को एक नया हाई देखने को यहाँ पे मिले। सो RBI इसको कह रहा है कि ये जस्टिफाइबल नहीं है क्योंकि ग्राउंड रियलिटी अलग देखने को मिल रही है, राइट। इकोनॉमी जो एक्चुअल में है वो अलग देखने को मिल रही है। जीडीपी की जो हालत है जो अगर आप लोग देखोगे वो एंड मार्केट का ग्राफ वो पूरा हम लोग को अपोजिट साइड पे देखने को यहाँ पे मिल रहा है एंड इसी के चलते RBI के हिसाब से बाजार में यहाँ पे बबल देखने को मिल रहा है एंड कभी ना कभी बाजार में यहाँ पे गिरावट आ सकती है, ये RBI के रिपोर्ट्स के जरिए हम लोग को देखने को मिल रहा है। क्या ये ऐसा RBI ने फर्स्ट टाइम बोला है? जैसे मैंने वीडियो की शुरुआत में भी बोला है कि ऐसा RBI ने फर्स्ट टाइम नहीं, इसके पहले भी RBI ने 2 से 3 बार ये चीज़ें यहाँ पे पेश की थी कि यहाँ पे बाजार में करेक्शन आना चाहिए, बट ऐसा हम लोग को होते हुए देखने को नहीं मिला है। सो एक्चुअल में क्या फ्यूचर में यहाँ पे होगा कि क्या ये बबल बस्ट हो जाएगा एंड अगर बस्ट हो जाता है तो क्या इसके चलते हम लोगों ने क्या बाजार में एग्जिट होना चाहिए? तो इससे रिलेटेड अगर आपको वीडियो चाहिए तो ज़रूर कमेंट सेक्शन में येस बोल देना, मैं इससे रिलेटेड डिटेल वीडियो बनाने की कोशिश करूंगा। इनफैक्ट मुझे 2 वीडियो बनाने की ज़रूरत पड़ सकती है क्योंकि एक वीडियो में हम लोग बात यहाँ पे करेंगे कि बबल से रिलेटेड बचना है तो ऑब्वियसली क्या रणनीति होनी चाहिए, स्टॉक्स होनी चाहिए एंड अगर ये जो बातें की जा रही है कि कभी तो करेक्शन आ सकता है, ये तो सभी लोगों को पता है, ये तो फोर्थ स्टैंडर्ड का बच्चा भी बोल देगा कभी ना कभी प्रॉफिट बुकिंग आएगी, तो वो कब आने आ सकती है, उसकी पॉसिबिलिटी क्या है, उससे रिलेटेड भी एक वीडियो में ज़रूर बना की कोशिश कर दूंगा। सो ज़रूर कमेंट सेक्शन में येस लिख देना, इससे रिलेटेड वीडियो बनाने की कोशिश मैं कर लूँगा। सो फिलहाल अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो ज़रूर आप अपनी ओपिनियन भी कमेंट सेक्शन में यहाँ पे रख सकते हो कि RBI जो यहाँ पे बातें रख रही है, आपको क्या लगता है यहाँ पे कि क्या ये सच है या फिर यहाँ पे जो बाजार की तेज़ी है वही कंटिन्यू यहाँ पे देखने को यहाँ पे मिलेगी। सो आप भी अपना ओपिनियन यहाँ पे नीचे कमेंट सेक्शन में रख सकते हो। सो फिलहाल इस वीडियो को यहीं पे रोकना चाहूँगा। I hope आशा करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। जा-, सारी जो चीज़ें थी दोस्तों ये RBI के पॉइंट ऑफ व्यू से यहाँ पे थी, मैंने सिर्फ आप लोगों को यहाँ पे सिंप्लीफाइड मैनर में यहाँ पे समझा दिया है। सो अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो लाइक एंड शेयर कर देना। So that's it, thank you very much दोस्तों, we will be meeting our next video. तब तक के लिए बाय बाय।